हेलो दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं science and technology, जिसका पहला चैप्टर है science and technology in India, विज्ञान में भारत में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। तो इसका आज तीसरा पार्ट है। पहले मैं दो पार्ट बना चुका हूँ। पहले पार्ट में मैंने बताया है कि किस प्रकार से भारत में प्राचीन भारत से लेकर के आधुनिक भारत तक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का विकास हुआ है, science का विकास हुआ है। और दूसरे पार्ट में मैंने विभिन्न संस्थाओं के बारे में बताया है, जैसे C S I R, I C M R, I C A R, D R D O, D S T, D A E, तमाम संस्थाओं के बारे में बताया है। तो आप जाकर के देख सकते हैं पहले और दूसरे पार्ट को। आज हम पढ़ने जा रहे हैं CSIR एवं DRDO की उपलब्धियाँ। तो CSIR के बारे में पढ़ते हैं, मैंने पहले या दूसरे पार्ट में बता भी रखा है। CSIR का है council of scientific industrial research, विज्ञान एवं औद्योगिक अनुसंधान संस्थान। तो इसके बारे में थोड़ा सा आज भी मैं बता देता हूँ। science एवं इसकी स्थापना 1942 में हुई। ये विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा वित्त पोषित है। इसका पंजी इसका पंजीकरण सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1960 के अंतर्गत हुआ और प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। इसकी उपलब्धियों में हम शुरू करते हैं दृष्टि प्रणाली। दृष्टि प्रणाली एरोस्पेस के लिए, हवाई जहाज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। CSIR ने भारतीय मौसम विभाग के साथ मिलकर मिलकर दृष्टि प्रणाली तैयार की है, जिसके ज़रिए विमान पायलटों को सुरक्षित उड़ान भरने तथा उतारने में सुविधा होती है। तो दृष्टि प्रणाली से जो हमारे विमान हैं उनको आसानी से उड़ान भरने और आसानी से उतरने के लिए बनाई गई है और ये बहुत सारे हवाई अड्डों, लगभग सत्तर हवाई अड्डों पर इसको स्थापित किया गया है और भी हवाई अड्डों पर इसको लगाया जा रहा है। उसके बाद दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट है जायरोट्रॉन। जायरोट्रॉन परमाणु क्षेत्र में इस्तेमाल होता है और जायरोट्रॉन का हम अभी तक आयात करते थे। जायरोट्रॉन परमाणु के चीज़ें मतलब परमाणु हथियार बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है और इसका या परमाणु का उपयोग करने के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो इसका आयात हम विभिन्न देशों से अमेरिका, रूस, जापान और यूरोपीय संघ से करते थे। ये ये देश हैं जो इसके उत्पादक हैं जायरोट्रॉन के। अमेरिका है, रूस है, यूरोपीय संघ है। तो C I C S I R council of scientific industrial research ने ISRO और D A E department of atomic energy और इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर भारत का पहला जायरो जायरोट्रॉन विकसित किया। इसका गांधीनगर स्थित प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान ने परीक्षण किया है। तो CSIR का गांधीनगर में प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान है जिसने इसका परीक्षण किया है। CSIR ने B G R thirty four नामक एक दवा बनाई है जो जो कि मधुमेह के लिए है, शुगर के लिए है। और हम जैसा कि जानते हैं कि भारत में शुगर से मधुमेह से पीड़ित बहुत सारे व्यक्ति हैं। तो ये बेसिकली छः प्रकार की जड़ी बूटियों से मिलकर बनी गई है बनी हुई है। CSIR ने लगभग 500 से अधिक जड़ी बूटियों का परीक्षण करने के बाद छः प्रकार की जड़ी बूटियों को चुन करके इस दवा को बनाया है। फिर है CSIR ने अश्वगंधा और निमिट N M I T L I की ऐसी किस्में विकसित की हैं जिसकी पैदावार अधिक है। बेसिकली CSIR ने किसानों के लिए आ, काम किया है। इसमें इन्होंने अश्वगंधा की ऐसी किस्म आ, आ, मतलब बनाई है जिससे उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है। और निमिटली मतलब एक प्रोग्राम है बेसिकली ये है new millennium industrial technological leadership initiative, new millennium Indian technology leadership initiative. तो ये एक CSIR के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया है कि किसानों के लिए नई किस्में विकसित करने के लिए जिससे पैदावार को बढ़ाया जा सके। उसके बाद एक इन्होंने गांव भी बनाया है, जेके अरोमा आरोग्य गांव, जैग। तो जैग एक गांव है जम्मू और कश्मीर में, एक ग्राम परियोजना चलाई है बेसिकली, जिसके तहत रोजगार सृजन को बढ़ाया जाएगा। यह परियोजना जम्मू और कश्मीर के चौदह गाँवों में, कठुआ ज़िले के चौदह गाँवों में चल रही है, जिसे किसानों को जड़ी बूटी की खेती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है और जागरूकता कैंप लगाए जाते हैं। इस प्रकार से किसानों की आय बढ़ाने के लिए भी CSIR लगा हुआ है। CSIR Indian Institute of Petroleum Dehradun ने प्लास्टिक की बोतलों व कचरे से पेट्रोल व डीजल की उत्पादन तकनीकी में सफलता हासिल की है की है। तो ये कितनी बड़ी बात है कि CSIR ने पेट्रोल व कचरे से पेट्रोल मतलब सॉरी प्लास्टिक की बोतलों व कचरे से पेट्रोल व डीजल के उत्पादन की तकनीकी में सफलता हासिल कर ली है। तो अब प्लास्टिक की बोतलों और कचरे से भी पेट्रोल व डीजल बनाया जा सकता है, लेकिन अभी ये पूरी तरीके से सक्सेस नहीं हुआ है। बट CSIR ने गेल के साथ मिलकर gas India gas authority India limited के साथ मिलकर एक इस तकनीकी को विकसित करने के बाद रेलवे को इसके उपयोग का प्रस्ताव भेजा है। तो ये तकनीक विकसित कर ली गई है, अब रेलवे को इसके उपयोग का प्रस्ताव भेजा है। एक CSIR ने एक दवा भी बनाई है जिसका नाम है सहेली। ये केंद्रीय औद्योगिक अनुसंधान लखनऊ ने गर्भ निरोधक दवा सेंट क्रोमेन नाम है जो सहेली के नाम से मिलती है। ठीक है, तो एक दवा भी CSIR ने बनाई है जो सेंट क्रोमेन है और ये गर्भ निरोधक दवा है जो कि सहेली के नाम से मिलती है।
हल्दी घाटी का युद्ध, ये इतिहास वाला युद्ध नहीं है, ये science वाला युद्ध है। ये बौद्धिक संपदा अधिकार से लगी हुई एक कहानी है हल्दी घाटी का युद्ध। इसमें अमेरिका में एक कंपनी ने हल्दी का उपयोग घाव भरने के लिए होता है का बौद्धिक संपदा अधिकार लेने की कोशिश करी, पेटेंट लेने की कोशिश करी बेसिकली। तो इसमें भारत ने क्लेम करा, CSIR ने क्लेम क्लेम करा कि हल्दी का उपयोग भारत में बहुत पहले से ही घाव भरने के लिए यूज़ होता आया है। तो इस प्रकार से CSIR ने इस पेटेंट को नहीं लेने दिया। तो इसे हल्दी घाटी का युद्ध कहा जाता है, युद्ध कहा जाता है मतलब बोला जाता है। और इस प्रकार से CSIR के CSIR की विजय हुई। C S R Jigyasa virtual lab, C S I R Jigyasa virtual lab basically Kendriya Vidyalaya, Navodaya Vidyalaya, सरकारी स्कूलों के जो विद्यार्थी हैं उनको किस प्रकार से विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से जोड़ करके चीज़ों को सिखाया जाए, इसके बारे में जिज्ञासा वर्चुअल लैब की स्थापना 22 नवंबर 2021 को भारत की पहली वर्चुअल विज्ञान प्रयोगशाला को लॉन्च किया गया। वैज्ञानिक एवं अनुसंधान CSIR द्वारा इस प्लेटफॉर्म को CSIR जिज्ञासा कार्यक्रम तहत कार्यक्रम के तहत IIT Bombay के साथ संयुक्त तौर पर विकसित किया गया है। ठीक है, तो ये बच्चों के लिए है बेसिकली डी आर। और अब हम पढ़ने जा रहे हैं DRDO की उपलब्धियाँ। डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, तो रक्षा की जितनी भी चीज़ें हैं, अभी हम जो रक्षा में आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहे हैं आगे, उसमें DRDO की बहुत अधिक भूमिका है। मैं कुछ चीज़ों के बारे में बताऊंगा और कुछ चीज़ें नेक्स्ट चैप्टर जो रक्षा वाला चैप्टर है उसमें भी DRDO के बारे में आपको पढ़ने को मिलेगी कि क्या-क्या चीज़ें DRDO ने अभी तक हमारे देश के लिए बना चुका है। तो DRDO के प्रयासों से प्रयासों से रक्षा सेवाओं की आधुनिक प्रणाली एवं महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकी की वजह से आत्मनिर्भरता का सूचकांक 30% से बढ़कर 55% तक पहुंच गया है। तो DRDO रक्षा के क्षेत्र में बहुत सारी ऐसी तकनीकें विकसित कर रहा है जो पहले हम आयात करते थे, अब हम उसको अपने देश में ही बना पा रहे हैं, जिससे हमारा जो आत्मनिर्भरता सूचकांक है 30% से बढ़कर 55% हो गया है। एक है अग्नि पाँच के शानदार प्रक्षेपण, एक मिसाइल है जिसका नाम है अग्नि फाइव, जिसका शानदार प्रक्षेपण से संगठन ने नई ऊंचाइयों को छुआ है। तो मैं अग्नि फाइव वैसे तो रक्षा वाले चैप्टर में हम पढ़ेंगे अग्नि फाइव के बारे में, लेकिन फिर भी थोड़ा सा बता देता हूँ। अग्नि अग्नि मिसाइल हैं और ये क्रूज मिसाइल्स हैं और इसका ये पांचवा संस्करण बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि ये अंतर महाद्वीपीय हैं और इसकी जो रेंज है पाँच हज़ार से छः हज़ार किलोमीटर तक की है। मतलब यहाँ से बैठे बैठे पाँच हज़ार से छः हज़ार किलोमीटर तक हम इस मिसाइल का उपयोग कर सकते हैं। सत्तर से और इसके बाद सत्तर से अधिक प्रमुख मिसाइलों का प्रक्षेपण इस महत्वपूर्ण क्षेत्र में DRDO की शक्ति एवं दक्षता को दर्शाता है। तो अग्नि फाइव तो इम्पोर्टेंट है ही है, उसके अलावा भी DRDO ने बहुत सारी मिसाइलें, पृथ्वी, अग्नि और भी बहुत सारी मिसाइलें, ब्रह्मोस, तो ये सारी मिसाइलें DRDO की काबिलियत और कामयाबी को दर्शाता है। फिर एक है Arihant I N S Arihant, Bharat की पहली स्वदेशी परमाणु युक्त पनडुब्बी। तो I N S Arihant जो है पहली स्वदेशी परमाणु युक्त पनडुब्बी है जो बनाई जा चुकी है, समुद्र के परीक्षणों के लिए तैयार है। और दूसरी चीज़ है I N S Arihant, और इसके बारे में हम आगे भी पढ़ेंगे। लंबी दूरी की क्रूज मिसाइल हैं, निर्भय एवं आकाश मिसाइल आदि एक शानदार उपलब्धि है DRDO की। सुपर क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का ब्लॉक टू, मतलब ब्रह्मोस जो मिसाइल है, सुपर क्रूज मिसाइल है, ये ध्वनि की गति से तेज़ चलने वाली मिसाइल है, जो ब्लॉक टू लक्ष्य की, इसका जो ब्लॉक टू है ये लक्ष्य की पहचान कर सकता है। ब्लॉक थ्री सुपरसोनिक मिसाइल जो गहराई, जो पानी के अंदर गहराई में गोता लगाने में भी सक्षम है। तो ये दोनों मिसाइलें भी बहुत इंपॉर्टेंट है, टैंक है, हेलीकॉप्टर इत्यादि, ठीक है। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें, टैंक, हेलीकॉप्टर, मिसाइलें और ये सारी चीज़ें DRDO विकसित कर चुका है। उसके बाद एक आता है यू ए वी रुस्तम। ये रुस्तम एक ड्रोन का नाम है जो सैनिकों की जान बचाने के लिए रुस्तम बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कहीं पे भी रुक्षम बम से हमला करने में सक्षम है, निगरानी रखने में सक्षम है और आसानी से उड़ान भरने में सक्षम है। तो ये ड्रोन बहुत ही हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, ये भी भारत ने बनाया है। सैनिकों की सहायता के लिए सौर ऊर्जा के प्रयोग वाले मॉड्यूलर ग्रीन शेल्टर का विकास भी एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। तो सैनिकों की सहायता के लिए सौर ऊर्जा से चल, मतलब सौर ऊर्जा से चलने वाले ग्रीन शेल्टर बनाए गए हैं जो सैनिकों के लिए, जिसमें विभिन्न प्रकार की सैनिकों की जो चीज़ें उन्हें चाहिए होती हैं वो चीज़ें उपलब्ध हैं। और ये इसका विकास भी DRDO ने किया है और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। DRDO ने सामाजिक क्षेत्र के लिए भी पर्यावरण हितैषी बायो डाइजेस्टर तैयार किए हैं जो अत्यंत ठंडे क्षेत्र में मनुष्यों के शौच का निपटान करते हैं। तो DRDO ने सामाजिक क्षेत्र के लिए पर्यावरण हितैषी पर्यावरण हितैषी बायोडाइजेस्टर भी तैयार किए हैं जो अत्यंत ठंडे क्षेत्रों में मनुष्यों के शौच का निपटान करते हैं। तो इस प्रकार से हमने आज पढ़ा है DRDO और CSIR के बारे में। आशा है कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा और आप इसके लिए सपोर्ट करेंगे। धन्यवाद।